नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में आपके साथ मैं हूँ पारुल त्यागी। कोरोना की दूसरी लहर में oxygen को लेकर काफी गहमागहमी मची थी। ऐसे में केजरीवाल सरकार लगातार oxygen की मांग करती रही, जो केंद्र सरकार ने पूरी भी की। लेकिन अब oxygen संकट को लेकर आम आदमी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी में एक बार फिर रार छिड़ गई है। दरअसल supreme court की एक गठित एक panel report के आधार बनाकर BJP द्वारा लगाए गए आरोपों पर शुक्रवार को दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने जवाब दिया। मनीष सिसोदिया ने कहा कि BJP के नेता जिस रिपोर्ट का दावा कर arvind kejriwal को घेर रहे हैं, ऐसी कोई रिपोर्ट नहीं आई है। मनीष सिसोदिया ने दावा किया कि BJP के इस मामले में BJP झूठ बोल रही है। supreme court ने एक oxygen कमेटी बनाई थी, हमने कई सदस्यों से बात भी की है, सभी ने यही कहा है कि उन्होंने कोई रिपोर्ट अप्रूव नहीं की। दरअसल मनीष सिसोदिया से कुछ देर पहले ही BJP के प्रवक्ता संबित पात्रा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। संबित पात्रा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि supreme court के ऑडिट में पता चला है कि जरूरत से चार गुना ज्यादा oxygen दिल्ली के लिए लिया गया, जिससे बारह राज्यों का oxygen काट कर दिल्ली को दिया गया था। संबित पात्रा ने आरोप लगाया था कि तब आपने ऐसा महाझूठ बोला जो अब सामने आया है कि सबसे बड़ा अपराध था। BJP नेता ने यह भी कहा कि कोई oxygen पर भी सियासत कर सकता है, ये भी देखने को मिल गया है।
जब ये report, interim report of oxygen audit in NCT of Delhi, आपको पता होगा supreme court में केस चला था oxygen को लेकर। दिल्ली सरकार ने supreme court में कहा था कि जितनी oxygen की रिक्वायरमेंट दिल्ली सरकार की है, केंद्र सरकार उतनी oxygen उसे मुहैया नहीं करा रही। इन सब विषयों को सुनते हुए supreme court ने एक oxygen audit panel, supreme court ने यह निर्धारित किया था, supreme court ने इस पैनल को स्थापित किया था कि जो oxygen की रिक्वायरमेंट दिखाई गई थी दिल्ली सरकार द्वारा, arvind kejriwal जी द्वारा, वो चार गुना बढ़ा करके दिखाई गई थी, four times inflated oxygen requirement by Delhi. Delhi के अस्पतालों ने वास्तविक रूप में अपने चरम पर कितना oxygen इस्तेमाल किया उस दिन का, तो मालूम पड़ा वो मात्र दो सौ नौ मीट्रिक टन था। कहां arvind kejriwal जी कह रहे थे हमें आवश्यकता है एक हजार एक सौ चालीस, और कहां वो दो सौ नौ निकला। आप बताइए, चार गुना बढ़ा करके ये oxygen सड़क पे खड़ी रही, ये oxygen स्टोरेज प्लेस में ही रह गया। आप सोचिए, अगर यही oxygen उत्तर प्रदेश में, हरियाणा में, राजस्थान में, दूसरे राज्यों में इस्तेमाल होता तो कितने लोग बच सकते थे, आप सोचिए। ये arvind kejriwal जी द्वारा जघन्य अपराध है।
ये क्रिमिनल नेग्लिजेंस है।
इस पूरे मामले पर दिल्ली के डिप्टी सीएम ने कहा कि जब कमेटी के सदस्यों ने कोई रिपोर्ट दी ही नहीं है तो ये कौन सी रिपोर्ट है। मनीष सिसोदिया ने कहा कि बीजेपी वाले वो रिपोर्ट लाकर दिखाएं जिसको supreme court द्वारा बनाई गई कमेटी ने अप्रूव किया है। अभी ये पूरा मामला supreme court में है, ऐसे में इस तरह का षड्यंत्र नहीं करना चाहिए।
एक रिपोर्ट बताई जा रही है, तथाकथित रिपोर्ट, कि दिल्ली में जब कोविड का पीक था तो oxygen की कमी नहीं थी और oxygen की डिमांड बढ़ा चढ़ा के चार गुना बताई गई थी। ऐसा तथाकथित रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है। मैं उस तथाकथित रिपोर्ट का सच आपके सामने रखना चाहता हूं। भारतीय जनता पार्टी के नेता सुबह से जिस रिपोर्ट को, जिस तथाकथित रिपोर्ट के हवाले से arvind kejriwal जी को गाली दिए जा रहे हैं, वैसी कोई रिपोर्ट एग्जिस्ट ही नहीं करती। supreme court ने oxygen मामले की सुनवाई करते हुए एक oxygen audit कमेटी बनाई। हमने इस oxygen कमेटी के सदस्यों से बात की, कई सदस्यों से बात की है। सबका यह कहना है कि उन्होंने तो कोई रिपोर्ट साइन ही नहीं की, अभी तक उन्होंने कोई रिपोर्ट अप्रूव ही नहीं की। जब oxygen audit कमेटी के सदस्यों ने कोई रिपोर्ट साइन ही नहीं करी है, जब oxygen audit कमेटी के सदस्यों ने कोई रिपोर्ट भी अप्रूव ही नहीं की है, तो फिर ये रिपोर्ट है कहां? मैं चुनौती देके कहता हूं कि रिपोर्ट लाइए, कहां है वो रिपोर्ट जिसको oxygen audit कमेटी के सदस्यों ने अप्रूव किया हो और जिसको oxygen audit कमेटी के सदस्यों ने साइन किया हो।
हालांकि अब BJP रिपोर्ट कब तक दिखाती है ये देखने वाली बात होगी, लेकिन अगर दिल्ली सरकार ने वाकई ऐसा किया है तो ये बहुत ही शर्मनाक है। फिलहाल के लिए इतना ही, आप देखते रहिए News World India.